Hello friends, welcome to my channel. और आज हम बनाएंगे ये Shoes Organiser. बेस्ट फैब्रिक से हम ये बनाने वाले हैं। और देखिए बिल्कुल कम स्पेस में आपके काफ़ी ज़्यादा जूते चप्पल इसमें आ जाएंगे और बिखरे हुए बिल्कुल भी नहीं रहेंगे। तो चलिए इसको बनाना शुरू करते हैं। इसके लिए देखिए मैंने लिया ये आटे की थैली है, चावल की थैली आप कोई भी ले सकते हो। इस तरह से हमें राउंड कट में लेना है और ये मैंने चार पीस लिए हैं और लंबे पीस में देखिए मैंने इस तरह से लिए हैं। इनकी लंबाई चौड़ाई आप अपने हिसाब से रख सकते हो, आपको कितना बड़ा जो है वो बनाना है उस हिसाब से ही फिर हमें इसमें जिप भी चाहिए होगी। और जो फैब्रिक है ये मैं पुराने सूट का ले रही हूँ, आप कोई भी ले सकते हो, पुरानी चादर या आपके पास पुराना कोई दुपट्टा होए तो। तो ये देखिए इस तरह से मैंने इनको बनाया। लाइनिंग बीच में मैंने वो आटे की बोरी रखी है, वो इस तरह से ये मैंने देखिए इसको क्विल्ट किया है। आप सिलाइयाँ भी इसमें लगा सकते हो। तो ये देखिए इस तरह से ये तीन पीस मेरे लंबे में इस तरह से है और जो चार पीस है ये गोल मैंने लिए हैं और तीन ही मैंने जिप भी ली है। तो इस तरह से हमें ना इनको पहले क्विल्ट कर लेना है, यानी कि नीचे लाइनिंग लगानी है, बीच में मैं चावल की बोरी रखी है, ऊपर से मेन जो हमारा फैब्रिक है वो मैंने रखा है। तो देखिए इस तरह से हमारा ये ऑर्गेनाइज़र आएगा। अभी मैं आपको इस तरह से दिखाती हूँ। ये देखिए ऐसे आएगा, इस तरह से हम इसको सिलेंगे। यहाँ पे ऊपर ये इस तरह से लगाएंगे, उसके ऊपर फिर दोबारा से हमने जो लंबे लंबी पट्टियाँ काटी है ना ये लगाएंगे, पर इसमें हम जिप भी लगाएंगे। अभी आपको मैं आगे बताती हूँ। तो सबसे पहले ये देखिए यहाँ से हमने ये जो तीन पट्टियाँ काटी है ना इसको इस तरह से जिप की लंबाई के हिसाब से हमने ये कट कर लेना है। ये देखिए इस तरह से हमने ये कट कर लेनी है और बीच में फिर एक कट इसमें और लगाएंगे और फिर हम पहले इसमें सबसे पहले जिप लगाएंगे। इसी की नाप की हमें अब तीनों को कट कर लेना है और फिर उसके बाद इस तरह से बीच से हम इसको काटेंगे और फिर यहाँ पे हम लगाएंगे जिप। ये देखिए इस तरह से हमने इसमें जिप लगा लेनी है और यहाँ पर इस तरह से और दूसरी साइड को इस तरह से। और वीडियो में अगर आप मेरे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बने बेल आइकन को प्रेस करके आप ऑल पे क्लिक करिए ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो का जो नोटिफिकेशन है वो जल्दी से मिल जाए। तो इस तरह से देखिए मैंने इनको तैयार कर लिया है, जिप मैंने इनमें लगा लिया है। ये मैंने चार ली है लेकिन मैं सिर्फ तीन कील इसमें लगाने वाली हूँ। अब हमें ये जो जिप इधर करके इसको इस तरह से रखना है और इन तीनों पट्टियों में हमने फिर से इन्हीं को अटैच कर लेना है। तीनों को हम इनके ऊपर इसी तरह से अटैच जो है वो कर लेंगे, सिलाई इनमें लगा लेंगे। तो ये देखिए सिलाई अब मैंने इनमें लगा ली है। तो इस तरह से ना पहले हम देखिए इस तरह से इसमें ये सिलाई करेंगे। ये देखिए पूरे राउंड में, ये देखिए ऐसे करके हमने जो है फर्स्ट राउंड इस तरह से सिलना है। सीधे से सीधा रखेंगे। ये देखिए इस तरह से थोड़ा थोड़ा कपड़ा लेके ना हमें इसको सिलते जाना है पूरे राउंड में। और फ्रेंड्स आप इस ऑर्गेनाइज़र को ना और भी कई चीज़ों में यूज़ कर सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि आपको शूज़ रखने के लिए ही इस ऑर्गेनाइज़र को यूज़ करना है। आप इसको कपड़े रखने के लिए भी यूज़ कर सकते हो या कोई और सामान रखने के लिए भी इस ऑर्गेनाइज़र को यूज़ कर सकते हो। बहुत ही हेल्पफुल है। तो ये देखिए एक रो मैंने इस तरह से बना ली है और ये देखिए यहाँ पे इस तरह से हमारी अब जिप आ गई। अब दूसरे वाला राउंड पीस हम लेंगे और इसको भी यहाँ पे अटैच करें, लेकिन इसके साथ जो हमारी ये वाली पट्टी है ना, ये साथ में ही हमने अटैच करनी है। तो अभी आपको मैं बताती हूँ, ये तीनों पीस हमारे ना साथ में ही अटैच हो जाएंगे और बहुत ही सिंपल है। ये देखिए इस तरह से हमने जहाँ से हमने जिप स्टार्ट करी थी ना, इसी जगह पे यहाँ पे इस तरह से हमें रखना है और ये राउंड पीस जो है इस तरह से इसके ऊपर रखना है। ये देखिए इस तरह से, इस तरह से अब पूरे राउंड में हमने इस पट्टी को भी साथ में ही इसके बीच में पट्टी रखी है और ये हमारा ऑर्गेनाइज़र है और देखिए ये वाला राउंड पीस, तो तीनों को हमने साथ में ही पूरे राउंड में सिलाई लगा लेनी है। बस हमें एक ही बात का ध्यान रखना है कि थोड़ा-थोड़ा पकड़ के ना हमें इसमें सिलाई लगानी है। ये देखिए एक ये हमारा आ गया, तो इसमें सिलाई मैंने लगा ली है। देखिए दूसरा वाला ये अब हमारा आ गया। अब तीसरे वाला जो हमारा ये राउंड पीस है सेम वैसे ही इसको भी हम स्टिच करेंगे। देखिए ऐसे आएगा ये। फिर से देखिए ये एक ये हमारी पॉकेट बन गई, काफ़ी बड़ी पॉकेट है, काफ़ी ज़्यादा सामान इसमें आएगा। और ये देखिए इस तरह से फिर से हमें जो हमारी सेकंड वाली पट्टी है इसको जिप के पास से ही स्टार्ट करना है। जहाँ से हमने वो जो दो रखे थे ना वहीं पे ही हमें इसको स्टार्ट करना है और इसको फिर से हमने राउंड में इसमें सिलाई लगानी है। तो ये देखिए यहाँ से जहाँ से हमने स्टार्ट किया था ना, देखिए इस तरह से पहले हमें ये पट्टी रखनी है, ये देखिए ऐसे करके, फिर हमने ये अपना राउंड वाला पीस रखना है और फिर इसमें इस तरह से पूरे राउंड में इसको साथ में ही स्टिच करते जाएंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स इसको भी मैंने स्टिच कर लिया है। तो ये देखिए इस तरह से हमारा ये एक ये आ गया, ये दूसरा आ गया और ये तीसरा आ गया। आप इसी तरह से ना ऊपर को और भी कई पॉकेट इसमें बना सकते हो। ये देखिए अब फिर से हमने इसमें ये राउंड वाला जो है हमारा इसी तरह से अटैच करना है। यहाँ पे मैं अब चौथी वाली जो हमारी पॉकेट थी वो इसमें नहीं यूज़ कर रही हूँ, सिर्फ यही मैं इसमें यूज़ कर रही हूँ। यहाँ पे हम हैंडल बनाएंगे। तो ये देखिए इस तरह से मैंने ये सिंपल हैंडल बना लिया है। देखिए पहले हैंडल हम बना लेंगे क्योंकि फिर स्टिच करने में हमें प्रॉब्लम होगी। तो ये देखिए इस तरह से अब इसको पूरे घुमाते हुए हमें जो है इसके पूरे राउंड में सिलाई लगा लेनी है।
तो देखिए फ्रेंड्स, पूरे ऑर्गेनाइज़र को मैंने इस तरह से कंप्लीट कर लिया है। आप इसको ना मल्टीपल के लिए यूज़ कर सकते हो। आप इसमें कोई भी सामान भी रख सकते हैं, कपड़े भी रख सकते हैं और शूज़ वगैरह भी रख सकते हैं। बहुत ही कम स्पेस में आपका बहुत सारा सामान इसमें आ जाएगा और सेफ़ भी रहेगा क्योंकि हमने इसमें जिप जो है वो लगाई है। तो इस तरह से ना हम ये ऑर्गेनाइज़र बना सकते हैं। और अगर आपको मेरी ये वीडियो हेल्पफुल लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। एंड थैंक्स फॉर वॉचिंग. मिलेंगे एक और नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।